एक वस्तु का पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि Surface area 40 वर्ग सेंटीमीटर है। नीचे दिखाए गए जाल के किनारों का माप 5 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर है। क्या ये जाल उस वस्तु को प्रदर्शित करता है? सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि यहाँ क्या प्रदर्शित किया जा रहा है। इस किनारे का माप 5 सेंटीमीटर है और हम जानते हैं कि यहाँ पर और भी कई किनारों का माप 5 सेंटीमीटर है, क्योंकि जिन किनारों पर डबल हैश मार्क है उनका माप 5 सेंटीमीटर है। तो ये किनारा 5 सेंटीमीटर है, ये भी 5 सेंटीमीटर है और ये भी 5 सेंटीमीटर है और इन दोनों का माप भी 5 सेंटीमीटर है और उसके बाद कई किनारों का माप 2 सेंटीमीटर है, इसका माप 2 सेंटीमीटर है। तो वो सभी किनारे जिन पर सिंगल हैश मार्क लगा हुआ है उनका माप 2 सेंटीमीटर है, यानी कि इन सभी किनारों का माप 2 सेंटीमीटर है। हालांकि प्रश्न में ऐसा करने के लिए नहीं कहा गया है, लेकिन फिर भी हम इस जाल का प्रयोग करके देखेंगे कि ये किस बहुफलक या polyhedra को प्रदर्शित करता है। इसे देखकर लग रहा है कि ये एक आयताकार यानी कि रेक्टेंगुलर प्रिज्म बनने जा रहा है। हम इसका चित्र बना लेते हैं। इस किनारे को इस तरह से और इस किनारे को इस तरह से मोड़ लेते हैं। मान लीजिए ये आधार यानी कि बेस है। हम इस किनारे को इस तरह मोड़ लेते हैं और इस किनारे को इस तरह मोड़ लेते हैं और ये किनारा इसका ऊपरी भाग यानी कि टॉप है। तो ये बहुफलक कुछ इस तरह दिखेगा। इसके आधार की लंबाई 5 सेंटीमीटर है। ये आधार है। मैं चाहूं तो यहां डबल हैश लगा सकता हूं और ये माप भी इस माप के ही बराबर है। और इस साइड को मोड़ने पर ये यहां कुछ इस तरह से दिखेगी और इसका माप 2 सेंटीमीटर है। इस साइड को मोड़ने पर ये यहाँ कुछ इस तरह दिखेगी और इस साइड को मोड़ने पर ये यहाँ कुछ इस तरह से दिखेगी। ये साइड यहाँ पर कुछ इस प्रकार दिखाई देगी। उसके बाद ये वाली साइड यहाँ पर कुछ इस प्रकार दिखाई देगी और अंत में ये टॉप इस आयताकार प्रिज्म का टॉप होगा। तो यही वो वस्तु है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। ये 5 सेंटीमीटर लंबी, 2 सेंटीमीटर ऊंची और 2 सेंटीमीटर चौड़ी है। तो अब हम अपने मूल प्रश्न पर वापस चलते हैं। क्या इस वस्तु का पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि Surface area 40 वर्ग सेंटीमीटर है?
इस जाल के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि ये सतह पर बिछा हुआ है, इसलिए हमें केवल प्रत्येक हिस्से का पृष्ठीय क्षेत्रफल पता करना है और इन सभी सतहों के पृष्ठीय क्षेत्रफल को आपस में जोड़ देना है। तो इस हिस्से का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? ये हो जाएगा 5 सेंटीमीटर गुणा 2 सेंटीमीटर, यानी कि 10 वर्ग सेंटीमीटर। इस हिस्से का पृष्ठीय क्षेत्रफल भी 10 वर्ग सेंटीमीटर है। ये हो जाएगा 5 सेंटीमीटर गुणा 2 सेंटीमीटर। इसका क्षेत्रफल भी 5 सेंटीमीटर गुणा 2 सेंटीमीटर है। तो इन सभी हिस्सों का पृष्ठीय क्षेत्रफल 10 वर्ग सेंटीमीटर है। ये हिस्सा 5 सेंटीमीटर लंबा और 2 सेंटीमीटर चौड़ा है, इसलिए इसका क्षेत्रफल भी 10 वर्ग सेंटीमीटर है। इन दोनों हिस्सों का माप 2 सेंटीमीटर गुणा 2 सेंटीमीटर है, इसलिए इन दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल 4 वर्ग सेंटीमीटर है। तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है? ये हो जाएगा 10 जमा 10 जमा 10 जमा 10 जमा 4 जमा 4, यानी कि 48 वर्ग सेंटीमीटर। तो क्या दिखाया गया जाल उस वस्तु को प्रदर्शित करता है जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि Surface area 40 वर्ग सेंटीमीटर है? जी नहीं, ये उस वस्तु को प्रदर्शित करता है जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल 48 वर्ग सेंटीमीटर है।